तो बात है mid 1600 और 1700 की, जब फ्रांस और अने यूरोपियन देशों में politics, philosophy, science और communication में radical reforms और re-orientation हुआ, इस समय को आज की डेट में age of reason या age of enlightenment कहा जाता है, इस समय जहां एक तरफ लोग अपनी absolute मोनार्की से परेशान थे तो दूसरी तरफ चर्च ने भी लोगों के समाजिक र आती थी और किसी भी तरीके के बहुत ही क्रूर punishments देती थी, पूरे फ्रांस में coffee houses और literary salon इमर्ज हुए, जहां लोग अपने thoughts और emotions को बया किया करते थे, age of enlightenment के एक बड़े विचारकों में से एक थे Montesquieu, जिन्हें अपने कुछ important काम जैसे separation of power and checks and balances की थे त्योरी से एक जानते हैं Montesquieu कौन थे, Montesquieu का जन्वरी 18, 1689 में बौर्दू, France में हुआ, family बहुत well off थी, पर 7 साल की उम्र में मा चल बजी, मा एक noble family से बिलॉंग करती थी, इसलिए उनके पास जाने के बाद उनके नाम पे जो भी था, वो Montesquieu के नाम पे wealth transfer हुआ, ग्यारा साल की उम्र में Montesquieu अपने अंकल के पास पैरिस बेज दिया काई, जहां पे रहकर उन्होंने science, literature और concept of classical education पढ़े, 17, 13 में जब वो खाली 24 साल के थे, तब उनके पिताजी भी चल बजे, और 3 साल बाद अंकल भी, तो दोनों के निधन के बाद Montesquieu को एक तगड़ा financial gain हुआ, हालांकि उन्होंने बहुत कुछ लूज भी किया उनके डेथ के बाद, लेकिन ये financial gain की वज़े से, पच्चे साल की ही उम्र में, उन्होंने काफी सारा जादा से जादा टाइम अपने social study की थेोरी इस को एक्जामिन करने में लगाया. Montesquieu एक celebrated political philosopher की तरह इमर्ज हुए, 1721 में उनकी पहली बुक, The Persian Letters Market में आई, जो एक satirical बुक थी, European Society के ऊपर एक non-European point of view से लिखी हुए, Montesquieu की एक instant success थी, पर चर्च को ये बुक ज़दा पसंद नहीं आई, इस बुक के चर्च ने कडी निन्दा की, पर as a philosopher Montesquieu को एक अच्छा स्टार्ट मिल गया. The Spirit of Laws पब्लिश हुई 1748 में, जो की 1751 में चर्च को ये द्वारफ पॉबिडन बुक की कैटिगरी में डाल दी गई, बट इस बुक को Montesquieu के जीवन के सबसे important बुक बोला जाता है, इतनी important कि James Madison जुन्होंने अमेरिका का constitution लिखा है, उन्होंने भी Montesquieu के इस बुक को follow किया है. Montesquieu ने The Spirit of Laws में diversity के causes को समझना और समझाने की कोशिश किये. अगर हम ये समझ जाएं कि इस social diversity का cause क्या है, तो हमें अपनी society का type of social formation भी समझा जाएगा. Montesquieu ने ये बात social typology के थूँ समझाई है. उन्होंने government को तीन portion में divide किया है, republic, monarch और despotism. और इनके development के causes को भी समझाया है. जहां republic, जिसमें aristocracy और democracy दोनों ही आते हैं, उन्हें ethic से जोड़ा जाता है, तो monarchy को honor से और despotism को no basic rule से. हर government एक political principle ही नहीं, पर एक basic sentiment भी था. ये Montesquieu ने अपनी theory of social diversity से समझाया. According to Montesquieu, monarchy अगर बहुत लंबे समय तक चल जाए, तो वो despotism का शकल ले सकती है. इसी वज़े से उन्होंने दूसरी theory इजात की, जिसका नाम था separation of power. आये समझते हैं, separation of power क्या थी? ये एक approach है, जिसमें किसी भी देश की government को branches में divide किया जाता है. जिसमें हर एक branch की अपनी responsibility होती है. Typically ये तीन branches में divide किया जाती है. legislature, executive and judiciary. इसे tripartial भी कहा जाता है. legislature, जहाँ rules बनाने के लिए responsible होती है, तो executive rule को execute करना या apply करने के लिए. और judiciary का काम होता है, इन दोनों को laws की याद दिलाना. आए इसको और इच्छ से समझते हैं, American governance system के तुरू. Congress, executive branch और judiciary एक तरह से देखा जाये तो अलग-अलग branch हैं, पर तीनों ही branches एक दूसरे द्वारा बराबर निगरानी में रखी जाती हैं. जिसे Congress, executive branch के misconduct पे जहां President को impeach कर सकता है, तो President भी legislative branch को उसके misconduct पे विटो कर सकता है. दूसरी तरफ देखा जाये, तो Congress, judiciary को भी impeach कर सकता है, अगर judiciary ने क्योई भी कार्य ठीक से नहीं किया है. On the other hand, judiciary भी किसी भी law जो legislative branch ने बनाया है और unconstitutional है, तो उसे unconstitutional का करार दे सकता है. अब executive branch को देखें, तो President के पास power है कि वो जज़ को भी nominate कर सकता है. तो आप देख सकते हैं कि separation of power और checks and balances को एक शांदार तरीके से design और apply किया गया था, ताकि किसी भी सज्माज में despotism का खत्रा ना लूँगा. यही थी theory of separation, social diversity and checks and balances by Montesquieu. आपको कोई भी सवाल है तो आप comment box में लिखें, इसे like और share करें अगर इसने इस presentation ने आपकी help की. Thank you, मैं हूँ Shreya from Cosmosis Agitation.